Yo what is up YouTube, welcome back to my channel. स्वागत है आपका मेरे चैनल वंश डबल ओ सेवन पर। तो भाई आज हम करने वाले हैं क्यूब की थर्ड लेयर। जैसे कि मैंने आपसे वादा किया था कि अगर मेरी सेकंड वीडियो पर दो से चार लाइक्स आ गए तो मैं आपको उसकी वीडियो बना दूंगा लेयर थ्री की। तो आज मैं आपको लेयर थ्री सॉल्व करने की सिखाऊंगा। और भाई मैंने अपने चैनल का लेगो लोगो सॉरी लोगो लोगो चेंज कर दिया है और वो लोगो ही हम आगे से रखेंगे। आज मैं अपने चैनल पर इंट्रो भी बनाने वाला हूँ। इंट्रो के साथ साथ एडिटिंग वगैरह सब कुछ भाई आज इस वीडियो में होने वाला है। तो आज हम बिल्कुल प्रोफेशनली करने वाले हैं। देखिए मैंने माइक भी लगा लिया है। तो भाई मैं इसकी अनबॉक्सिंग वगैरह करने वाला हूँ, तो वो भी आप देख सकते हैं मेरे चैनल पर। तो देखेंगे अब हम आपको सॉल्व करके दिखाते हैं इसकी थर्ड लेयर। तो सबसे पहले हम इसकी सेकंड लेयर को सेकंड लेयर तक सॉल्व करते हैं। तो तो भाई आ चुके हैं हम इसकी टू लेयर सॉल्व करके। तो अब मैं आपको सिखाता हूँ थर्ड लेयर सॉल्व करना। तो भाई थर्ड लेयर्स में थोड़े बहुत हमारे पास यहाँ पर होंगे एल्गोरिदम्स, तो जो कि आपको याद करने होंगे। तो जैसे कि आप रिमेंबर करिए मेरी फर्स्ट वीडियो में, क्यूब्स की फर्स्ट वीडियो में आप अभी जाकर देख सकते हैं। तो आ, मेरे चैनल पर जाके आप देख सकते हैं, वहाँ पर मैंने सभी आपको एल्गोरिदम्स बनाए बताए थे। R L, L prime, R prime, U prime, U, D prime, D और F prime F, B prime, B prime B. तो ये सब मैंने आपको सिखाया हुआ है। तो वही इसमें सिंपली थोड़े बहुत ही होंगे हमारे पास स्टेप्स। मैं आपको दिखा देता हूँ इसके अलग अलग कंडीशंस क्या होंगी। तो सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ इसकी फर्स्ट कंडीशन करके। तो भाई देख सकते हैं ये इसकी फर्स्ट कंडीशन है, आपकी बोथ लेयर सॉल्व होंगी लेकिन आपका ये ऊपर सिर्फ वन डॉट होगा। तो इसके हमारा एम क्या है कि हमें यहाँ पर एक प्लस बनाना है। तो ये हमारा एम है कि यहाँ पर हमने प्लस बनाना है। तो वो मैं आपको सिखाता हूँ कि कौन से एल्गोरिदम से होगा। मैं आपको पहले अपनी साइड करूँगा फिर आपकी साइड करके दिखाऊंगा। तो जैसे कि ये देख सकते हैं ये मेरे लिए फ्रंट है, ये वाली लेयर ये देख सकते हैं ये वाली, तो ये जो रेड वाली है ये मेरे लिए फ्रंट है और ये ऑरेंज मेरे लिए बैक है।
तो मैं पहले करूँगा एफ़ यानी कि फ्रंट वाली को घुमा दूँगा, फिर R U R dash U dash F dash F R U R dash U dash F dash तो भाई ये छह एल्गोरिदम्स हैं जो कि आपको याद करना है, वो आपको सेकंड लेयर पर ले जाएँगी। याद रखिए कॉर्नर पीसेस को आपको कोई मैटर नहीं करता, आपको सिर्फ़ यहाँ पर एल बनाना है। एल आ जाएगा आपका, जैसे कि इस तरीके से। तो अब आपको मेन चीज़ है कि इसे होल्ड कैसे करना है। तो होल्ड आपको इस तरीके से करना है कि एक आपके तरफ़ हो, जैसे कि अब मैंने किया हुआ है अपनी तरफ़ को, यानी कि ऐसे। तो एक आपकी तरफ़ होना चाहिए और एक आपके साइड में होना चाहिए। ऐसे नहीं होना चाहिए कि ये ऐसे हो जाए, उल्टा हो जाए तो ऐसे आपका एल इस तरीके से होना चाहिए। तो अब मैं आपको फिर से वही करूँगा। सेम स्टेप हमने रिपीट करना है। F R U R dash U dash F dash. तो ये आप फिर से रिपीट करेंगे, आपकी यहाँ पर लाइन आ जाएगी। तो अब आपको कैसे होल्ड करना है कि ये लाइन आपके लिए ऐसे स्ट्रेट हो, ऐसे नहीं, ऐसे आई नहीं बनना चाहिए, इसकी ऐसे स्लेंटिंग लाइन हो, ऐसे देख सकते हैं। F R U R dash U dash F dash. तो देख सकते हैं दोस्तों आपका प्लस बन जाएगा। सिर्फ़ ही, सिर्फ़ इसी चार एल्गोरिदम्स, एक ही एल्गोरिदम को चार बार लगाने से तो आपका प्लस बन जाएगा। मैंने आपको अलग अलग दिखा दी है कंडीशंस क्या होंगी, तो आपका ऐसे होगा। तो जो वन डॉट वाला है वो फ़र्स्ट है, एल वाला सेकंड है, स्लैंटिंग लाइन वाला थर्ड है और फोर्थ हमारा प्लस है। तो अब जब हमारा प्लस बन चुका है, अब हमारा टाइम है प्लस के साइड्स को मैच करना। तो भाई इसमें भी आपकी दो कंडीशन दो कंडीशंस होंगी, या तो आपका कोई भी मैच नहीं करेगा, या फिर आपके ऑपोजिट कलर्स मैच करेंगे, या फिर आपके एडजेसेंट कलर्स दो मैच करेंगे। तो जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरे दो एडजेसेंट कलर्स मैच हैं, यानी कि ये ग्रीन वाला जो ऊपर से मैच है और यहाँ पर ऑरेंज वाला मैच है। तो अब आपको कैसे पकड़ना है, तो आपको इस तरीके से पढ़ना है, पकड़ना है कि एक जो सॉल्व है वो आपके लेफ़्ट साइड में हो और एक आपके फ्रंट में हो, लेफ़्ट और फ्रंट में होना चाहिए। अब आपको एक एल्गोरिदम लगाना है जो कि मैं आपको अभी दिखाता हूँ। जी हाँ, तो दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ कैसे था। जैसे कि ये ग्रीन और ऑरेंज मैच है, तो आपको जैसे कि मैंने आपको बताया था सेम तरीका वही। तो आपको क्या करना है, आर मेरी साइड से है, जैसे मेरे साइड यहाँ पर रेड है, रेड देख सकते हैं। तो आपको आर करना है, you to करना है, फिर आर डैश करना है, यानी कि ऊपर ऊपर से दो बार, फिर नीचे और फिर एक बार साइड में फिर से आर और फिर से यू डैश और नीचे। तो फिर उसके बाद जब आप घुमाएँगे तो आपके चारों पीसेस मैच हो जाएँगे, जैसे कि अब हो गया। तो अगर गाइज़ आपका पहले पर है, यानी कि अगर आपका ऐसे दो ऑपोजिट कलर्स हैं तो आप इसे ऐसे पकड़ेंगे, यानी कि एक इधर होगा, एक इधर होगा, फिर आप ऐसे यही एल्गोरिथम लगाएँगे, फिर आप एडजेसेंट कलर्स पर पहुँच जाएँगे। जब एडजेसेंट कलर्स पर हो जाएँगे तो इसे सिंपली फिर से रिपीट कर देना और आपका वो पहुँच जाएगा फाइनल पर, जैसे कि मेरा मैच हो चुका है। तो अब दोस्तों, जैसे कि हमारा सभी क्यूब बन गए हैं सिवाय इन कॉर्नर्स के, तो अब मैं आपको सिखाता हूँ इन कॉर्नर्स को कैसे बनाना है। तो वही कॉर्नर्स को बनाने के लिए सिंपली एक एल्गोरिदम है, हर एक चीज़ के लिए एक एल्गोरिदम है। मैंने जैसे कि आपको बताया ही है, अब इसकी भी एल्गोरिदम मैं आपको बता देता हूँ। तो इसकी एल्गोरिदम है, सबसे पहले आपको देखना है कि कोई भी सही है या नहीं। जैसे कि ये वाला सही नहीं है, वाइट रेड और ग्रीन है, यहाँ पर ब्लू होना चाहिए था, तो यहाँ पर वाइट ब्लू और रेड है जो कि यहाँ होना चाहिए था, गलत है, ये भी गलत है और ये भी गलत है, तो कुछ भी सही नहीं है। तो अब हम, ये हमारा फर्स्ट केस है, अब हम इसे एल्गोरिथम लगाते हैं जो कि है L dash U R U dash L U R dash then U dash. तो अब अगर हम देखेंगे आपका कोई ना कोई तो मैच हो ही जाएगा। जैसे कि देख सकते हैं मेरा वाइट ब्लू और ऑरेंज वाला यहाँ पर मैच हो गया है, और यहाँ पर देख सकते हैं रेड ब्लू और वाइट ये नहीं हुआ मैच, यार वाइट ऑरेंज और ग्रीन ये भी नहीं हुआ, और वाइट ग्रीन रेड ये भी नहीं हुआ। तो वन पीस हमारा हो चुका है। तो ये हमारा सेकंड केस है। अब हम चलते हैं इसको सॉल्व करने के लिए आगे। तो आगे सॉल्व करने के लिए क्या करना पड़ेगा हमें कि जो सॉल्व हो गया उसे अपने अपनी साइड रखें, राइट साइड रखें अपनी, और फिर इसी एल्गोरिदम को दोबारा करें। तो इसी एल्गोरिदम को जब आप दोबारा करेंगे तो आप देख सकते हैं मेरा ये वाला तो सॉल्व ही था, ब्लू ऑरेंज वाइट वाला, और ये मेरा वाइट रेड ब्लू वाला भी हो गया, और रेड वाइट ग्रीन वाला भी हो गया, और यहाँ पर सभी हो चुके हैं दोस्तों। तो जैसे कि ये मेरा क्यूब है, मेरे क्यूब में ये कॉर्नर्स ऐसे रोटेट हो जाते हैं। तो आपके क्यूब में अगर नहीं होंगे तो इसके लिए एक अलग से हमारे पास एल्गोरिदम होती है। तो अगर आपको वो भी एल्गोरिदम चाहिए और इसका थोड़ा सा फास्ट वर्जन चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर दीजिए और कमेंट में अपना नाम ज़रूर डालकर बताएँ, और अगले मैं आपको शाउट आउट दूंगा। तो जैसे कि पहले मुझे एक आदमी ने कमेंट किया था, उसका नाम था हर्ष, तो मैं उन्हें बहुत बहुत thank you करना चाहूँगा। उन्होंने लाइक किया, सब्सक्राइब किया मेरे चैनल को। तो This is for today guys मैं आपको इसे सॉल्व करके एक बार फाइनली दिखाई देता हूँ। तो जी हाँ दोस्तों तो देख सकते हैं आपका क्यूब इस तरीके से सॉल्व हो जाएगा। तो क्यूब ट्रिक्स के लिए और इसे सुपर फास्ट करने के लिए मेरे चैनल को आप लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, शेयर कर दें। तो आ, मैं आपको इसका कोई अगले वीडियो में कोई टाइमर भी लगा के दिखाऊँगा कि कितने टाइम में आप इसे सॉल्व कर सकते हो। तो that is for today guys, thanks for watching.